Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आप सभी का वेलकम है। आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ और नए डेली बोले जाने वाले इंग्लिश के सेंटेंसेस देखेंगे। Let us start. अगर आपको बोलना है किसी से इंग्लिश में कि ऐसा दोबारा मत करना, ऐसा दोबारा मत करना, ऐसा दोबारा मत करना, तो आप सिंपल बोलेंगे don't do this again, don't do this again. ऐसा दोबारा मत करना, don't do this again, don't do this again. ऐसा दोबारा मत करना। अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर सेकेंड। अगर आपको बोलना है किसी से कि इस परेशानी का हल निकालो, इस परेशानी का हल निकालो, तो आप सिंपल बोलेंगे find out the solution of this problem, find out the solution of this problem. इस परेशानी का हल निकालो, find out the solution of this problem, find out the solution of this problem. इस परेशानी का हल निकालो, ऐसा दोबारा मत करना, डोंट डू दिस अगेन. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर थ्री। अगर आपको बोलना है किसी से कि इस बात को अपने तक ही रखना, इस बात को अपने तक ही रखना, तो आप सिंपल बोलेंगे keep it to yourself, keep it to yourself. इस बात को अपने तक ही रखना, keep it to yourself, keep it to yourself, keep it to yourself. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर फोर। अगर आपको बोलना है किसी से मुझे आपसे कुछ बात करनी है, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, तो आप सिंपल बोलेंगे I need to talk to you, I need to talk to you, I need to talk to you. मुझे आपसे कुछ बात करनी है, I need to talk to you. इस बात को अपने तक ही रखना, कीप इट टू योरसेल्फ। अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर सिक्स। अगर आपको बोलना है किसी से कि तुम परेशान लग रहे हो, तुम परेशान लग रहे हो, तो आप सिंपल बोलेंगे you look upset, you look upset. तुम परेशान लग रहे हो, you look upset, you look upset. तुम परेशान लग रहे हो, यू लुक अपसेट। अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर सिक्स। अगर आपको बोलना है किसी से कि मुझे घुटन लग रही है, मुझे घुटन लग रही है, मुझे घुटन लग रही है, तो आप सिंपल बोलेंगे I am feeling suffocated, I am feeling suffocated. मुझे घुटन लग रही है, I am feeling suffocated. अगला सेंटेंस है अगर आपको बोलना है किसी से कि तुम रो क्यों रही हो, तुम रो क्यों रही हो, तो आप सिंपल बोलेंगे why are you crying, why are you crying, why are you crying. तुम रो क्यों रही हो, why are you crying, why are you crying. तुम रो क्यों रही हो, why are you crying, why are you crying. तुम परेशान लग रहे हो, यू लुक अपसेट।
अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर एट अगर आपको बोलना है किसी से, क्या आपने सुना है? क्या आपने सुना है? क्या आपने सुना है? तो आप सिंपल सिंपल बोलेंगे have you heard have you heard क्या आपने सुना है? Have you heard have you heard क्या आपने सुना है? Have you heard have you heard अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर नाइन अगर आपको कहना है किसी से कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया तो आप सिंपल बोलेंगे I really did wrong to you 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 अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर टेन अगर हम लोगों को कहना है कि कसम से कसम से तो आप सिंपल इसे बोलेंगे I swear I swear I swear कसम से I swear I swear to God ऐसे लोग बोलते नहीं है I swear to God तो अगर आपको बोलना है कि कसम से तो आप सिंपल बोलेंगे I swear अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर इलेवन अगर आपको बोलना है किसी से कि कितने बदतमीज़ हो तुम, कितने बदतमीज़ हो तुम तो आप सिंपल बोलेंगे how rude of you how rude of you कितने बदतमीज़ हो तुम how rude of you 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 कितने बदतमीज़ हो तुम। अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेल्व अगर आपको बोलना है किसी से कि मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा ये मतलब नहीं था तो आप सिंपल बोलेंगे I didn't mean it I didn't mean it I didn't mean it I didn't mean it अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर थर्टीन अगर आपको बोलना है किसी से, मैं तुम्हें ऐसे नहीं देख सकता, मैं तुम्हें ऐसे नहीं देख सकता तो आप सिंपल बोलेंगे I can't see you like this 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 अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर फोर्टीन अगर आपको बोलना है किसी से, अगर आपको कहना है किसी से, क्या करूँ मैं इसका, क्या करूँ मैं इसका तो आप सिंपल बोलेंगे what should I do with him what should I do with him क्या करूँ मैं इसका what should I do with him अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर फिफ्टीन अगर आपको बोलना है किसी से कि वो ऐसे नहीं सुनेगा, वो ऐसे नहीं सुनेगा तो आप सिंपल बोलेंगे he won't listen like this he won't listen like this वो ऐसे नहीं सुनेगा he won't listen like this he won't listen like this क्या करूँ मैं इसका? What should I do with him what should I do with him अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर सिक्सटीन अगर आपको बोलना है किसी से कि इस बारे में सोचना भी मत, इस बारे में सोचना भी मत तो आप सिंपल बोलेंगे don't even think about it don't even think about it don't even think about it इस बारे में सोचना भी मत।
अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर सेवनटीन। अगर आपको बोलना है किसी से कि ऐसी गलती दोबारा मत करना, ऐसी गलती दोबारा मत करना, तो आप बोलेंगे don't make such a mistake again, don't make such a mistake again, don't make such a mistake again. ऐसी गलती दोबारा मत करना, don't make such a mistake again. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर एटीन। अगर आपको बोलना है किसी से कि वो कोई भी हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है, वो कोई भी हो सकता है, तो आप सिंपल बोलेंगे he can be anyone, he can be anyone, वो कोई भी हो सकता है, he can be anyone, he can be anyone. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर नाइनटीन। अगर आपको बोलना है किसी से कि सच कहूँ तो, ऐसे हम लोग बोलते हैं अक्सर कि सच कहूँ तो, सच कहूँ तो के लिए आप बोलेंगे to be honest, to be honest, to be honest. सच कहूँ तो ऐसा नहीं है, ऐसे बोलते हैं, तो सच कहूँ तो के लिए टू बी ऑनेस्ट। अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी। अगर आपको बोलना है किसी से कि मना मत करना, मना मत करना, मना मत करना, तो आप सिंपल बोलेंगे don't say no, don't say no, मना मत करना, don't say no, don't say no, मना मत करना, don't say no, don't say no. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी वन। अगर आपको बोलना है किसी से कि मैं हार नहीं मानूंगा, मैं हार नहीं मानूंगा, तो आप सिंपल बोलेंगे I will not give up, I will not give up, मैं हार नहीं मानूंगा, I will not give up, I will not give up, I will not give up. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी टू। अगर आपको बोलना है किसी से कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है, तो आप सिंपल बोलेंगे something is fishy, something is fishy, कुछ तो गड़बड़ है, something is fishy, something is fishy, कुछ तो गड़बड़ है, मना मत करना, don't say no, don't say no. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी थ्री। अगर आपको बोलना है किसी से कि तुमने कर दिखाया, तुमने कर दिखाया, तुमने कर दिखाया, तो आप सिंपल बोलेंगे you made it, you made it, you made it, तुमने कर दिखाया, तुमने कर दिखाया, you made it. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी फोर। अगर आपको बोलना है किसी से कि आप उदास लग रहे हो, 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 तो आप सिंपल बोलेंगे you seem to be upset, you seem to be upset, आप उदास लग रहे हो, you seem to be upset, you seem to be upset. अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी फाइव। अक्सर जब हम लोग किसी से बहुत ही ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं तो ऐसे बोलते हैं मैं पक गया हूँ, मैं पक गया हूँ, तो आप इसके लिए बोलेंगे I am fed up, I am fed up, I am fed up, मैं पक गया हूँ, I am fed up, I am fed up.
अगला सेंटेंस है सेंटेंस नंबर ट्वेंटी सिक्स। अगर आपको बोलना है किसी से मुझे इससे बाहर निकालो, तो आप सिंपल बोलेंगे get me out of it, get me out of it, get me out of it. मुझे इससे बाहर निकालो, मुझे इससे बाहर निकालो। Get me out of it, get me out of it, get me out of it. मुझे इससे बाहर निकालो। आज की वीडियो में इतने ही सेंटेंसेस। I hope आपको इससे हेल्प मिलेगी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने में। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अपने सभी फ्रेंड के साथ जिनको भी इंग्लिश को इम्प्रूव करना है वहाँ तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।